दोस्तों, सोशल मीडिया पर कभी कभी इस तरह की वीडियो वायरल हो जाती है जिसे देखने के बाद में दिल पिघल जाता है, वो वीडियो मन को छू जाती है। तो दोस्तों, कुछ इसी तरह की वीडियो आप लोगों के साथ में मैं अभी शेयर करने वाला हूं, तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आगे शेयर करें। तो चलिए वीडियो को हम प्ले करते हैं। यहाँ पर दोस्तों आप लोगों को एक वीडियो चलती हुई नज़र आ रही होगी। ये जो है काठमांडू एयरपोर्ट की वीडियो है, जिसमें यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एक मजदूर जो कि बिल्कुल सादा लिबास पहना हुआ है, उसके जो है कंधे पर एक बैग लटक रहा है। यहाँ पर आप नीचे में नोट करें वो जो है कौन सी चप्पल पहना हुआ है। तो दोस्तों, ये जो चप्पल आप लोगों को नज़र आ रही होगी, मुश्किल से ये जो है सौ रुपये की चप्पल होगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जब लोग कतर जाते हैं कमाने के लिए, कतर ही नहीं बल्कि गल्फ़ कंट्री जाते हैं कमाने के लिए, तो किस किस हालत में जाते हैं, कैसा सिचुएशन बना करके जाते हैं कि आम लोगों को देख करके तरस आ जाता है, उनकी हालत को देख करके दिल तड़प जाता है कि दुनिया में आजकल भी ऐसे लोग हैं। अभी दो तीन महीना पहले की बात है, मैंने आप लोगों के साथ में एक और वीडियो शेयर किया था, वो भी काठमांडू एयरपोर्ट ही की वीडियो थी, जिसमें देखा जा सकता था कि एक मजदूर जो कि विदेश कमाने के लिए जा रहा है, तो उसकी चप्पल जो है एयरपोर्ट पर ही टूट जाती है। तो वो क्या करता है कि टूटी चप्पल को घसीट करके ही आगे बढ़ता है। तो किसी ने उसकी वीडियो सोशल मीडिया पर डाल दिया तो वो वीडियो वायरल हो गई। जबकि आज दूसरी वीडियो सामने आई है जहां पर आप देख सकते हैं कि एक आदमी जो कि सौ रुपये की चप्पल लेकर के, हवाई चप्पल पहन करके वो कमाने के लिए चला जा रहा है। उसके पास में इतने पैसे नहीं हैं कि वो जो है हवाई टिकट लेने के बाद में, वीज़ा का पैसा देने के बाद में उसके पास में इतना पैसा नहीं बचता है वो कम से कम एक अच्छा सा चप्पल खरीद सके, तीन सौ चार सौ रुपये वाली चप्पल खरीद सके। तो पैसा न जोड़ पाने की वजह से वो पुराने ही चप्पल लेकर के चला जाता है। दोस्तों, इस वीडियो के बारे में आप लोग क्या कहना चाहते हैं कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। यहाँ पर मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करता हूं कि आप सारे लोग इस भाई के लिए दुआ करें। ये भाई चाहे जो भी हो, इसको मैं नहीं जानता हूं और जानना भी ज़रूरी नहीं है, क्योंकि हम अगर किसी के साथ में भलाई करते हैं तो हमें उसका नाम या उसका ठिकाना, इसी तरह उसका जो है ज़ात पात के बारे में जानना ज़रूरी नहीं है। तो यहाँ पर मैं आप सारे भाइयों से रिक्वेस्ट करता हूँ और मैं खुद भी यहाँ पर दुआ कर रहा हूँ कि, कि ये जो भाई जिस हालत में बाहर जा रहे हैं तो ऊपर वाले इसको इतना नवाजे कि इतना नवाजे, इसकी कमाई में इतनी बरकत हो कि इस भाई ने इससे पहले जो भी गरीबी का दौर देखा है तो ये जो है गरीबी के दौर को भूल करके खुशहाली के दौर को देखे, विदेश में जा करके ये भाई खूब अच्छा पैसा कमाए, खुद भी कमाए और इससे जो है नेपाल को भी फायदा हो। यही दुआ करते हुए इस वीडियो को मैं एंड कर रहा हूँ। दोस्तों, वीडियो को लाइक करके आगे ज़रूर शेयर करें। अगर आप इस वीडियो को यूट्यूब पर देख रहे हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि आप लोगों को कभी कभार इस तरह की वीडियो देखने को मिलते रहे। अगर अभी तक आप लोग इस वीडियो के साथ में बने हुए हैं तो वीडियो को देखने का बहुत बहुत शुक्रिया।